देखिए इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। ये देखिए, आराम से ये टूट गई है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं सिर्फ chawal ke aate ki mathri. इसमें हम न तो बेसन यूज़ करेंगे और न ही हम मैदा यूज़ करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक कप चावल का आटा, एक कप पानी, नमक स्वादानुसार, हाफ टी स्पून कसूरी मेथी, एक table spoon oil, half teaspoon अजवाइन। साथ ही इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। अब सबसे पहले हम पानी को बॉईल करेंगे। पानी को बॉईल करने के लिए पैन में हम एक कप पानी डालेंगे। इसको हम उबलने देंगे। अब पानी में उबाला आने तक हम इसका वेट करेंगे। पानी में उबाला आ गया है। अब इसमें हम डालेंगे अजवाइन, थोड़ा सा नमक, कसूरी मेथी और ऑयल। ऑयल हमें सारा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। कसूरी मेथी डालने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। अब हम इसमें डालेंगे चावल और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। चावल और पानी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। ये मिक्स हमारा सेट हो गया है। इसको अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब थोड़ा सा हाथ पे ऑयल ग्रीस करके इसको अच्छे से मलेंगे। लगभग 2 से 3 मिनट तक ऐसे ही हमें इसको मथना है। इसको मैंने बहुत अच्छे से मथ लिया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स लेकर मठी का इसको शेप देंगे। ज़्यादा बड़ी मठी हमें नहीं बनानी है, छोटी-छोटी और बिल्कुल पतली-पतली हम बनाएंगे। चाहे तो थोड़ा सा हाथ पे ऑयल लगा सकते हैं। ये देखिए, ये छोटी सी और पतली सी हमने बना ली है। इस तरह से इसको निकालेंगे और इसको हम फॉर्क से इसमें थोड़े से छेद कर देंगे ताकि ये फूले नहीं। बस इसी तरह से पहले हम सारी बना के तैयार करेंगे, उसके बाद इसको डीप फ्राई करेंगे। ये हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। इसको थोड़ा पतला ही रखिएगा ताकि ये क्रिस्पी बने। चलिए अब इसको डीप फ्राई करते हैं। ये तेल हमने गरम कर लिया है। अब हम मठियों को डीप फ्राई करेंगे।
एक बार में कढ़ाई में जितनी आएगी उतनी ही डालेंगे। हमें एकदम से इसको नहीं छेड़ना है, थोड़ा सा ये अपने आप तल के ऊपर आएगी, उसके बाद इसको टर्न करेंगे। ये तलकर अपने आप ऊपर आ गए हैं, अब हम इसको टर्न करेंगे। बस इसी तरह से दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। ये देखिए, ये नीचे से अच्छे से सेक गए हैं। दूसरी साइड से भी ऐसे ही इसको हम सेकेंगे। ये दोनों साइड से तलकर तैयार हो गई है। देखिए कितना सुंदर गोल्डन कलर आया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से मैं सारी मठरी इसको निकाल लूंगी। ये सभी मट्ठी तलकर तैयार हो गई है। देखिए इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। ये देखिए आराम से ये टूट गई है। आप इसको थोड़ी देर और ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे तो ये और क्रिस्पी हो जाएगी। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.